हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, Stock Market Classes के ऊपर एक ज़बरदस्त वीडियो आ चुका है। आ, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे इस वीडियो को देख लिया कि शेयर मार्केट में जो अमीर लोग रहते हैं उनके कुछ सीक्रेट्स है। सो ज़रूर इस वीडियो को देख लेना, आपको भी चीज़ें पता चल जाएगी। लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं डायरेक्टली कंपनी के नंबर्स की ओर। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है Bandhan Bank के नंबर सामने यहाँ पे आ चुके हैं एंड बहुत सारे लोगों के अलग-अलग कमेंट्स भी रहते हैं, सर Bandhan Bank जिस तरीके से परफॉर्मेंस दे रहा है क्या ये Yes Bank जैसा बन सकता है क्या? बहुत सारे लोग ऐसे सवाल पूछ रहे हैं, इसलिए मैं इस सवाल का भी जवाब देना मतलब दे दूंगा, राइट। बट हम लोगों को यहाँ पे सबसे पहले Bandhan Bank के नंबर्स देखने, उसी के साथ साथ बहुत सारे लोगों के कुछ अलग-अलग डाउट्स रहते हैं, राइट, उसको भी मैं सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूंगा। एग्जैक्टली फाइनेंस के टर्म में नहीं जाएंगे, हम लोगों को सिर्फ एक ओवरव्यू लेना है कि हाँ हाँ होता क्या है उसका अर्थ है, ठीक है, वो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे देखेंगे, राइट। प्लस उसी के साथ साथ आपको पता है कि बैंक की बात आती है तो नंबर्स चेंज हो जाते हैं। नंबर चेंज मतलब बैंक ने कितना भी ज़बरदस्त प्रॉफिट क्यों ना कमाया हो, अगर उसके NPA बिगड़ गए तो बैंक के नंबर्स भी बिगड़ जाते हैं, राइट। तो ये सब कुछ चीज़ें हम लोग को चेक करनी है। प्रॉफिट भी इंपॉर्टेंट है बट NPA भी देखना है। तो ये बहुत कलेक्टिवली बहुत सारी चीज़ों को हम लोग को देखना है। एंड अभी तक का जो Bandhan Bank का परफॉर्मेंस है इतना इंप्रेसिव नहीं रहा है, राइट। तो बहुत सारे सवाल है, उतने जवाब भी रहेंगे, तो फटाफट इन चीज़ों को कवर करते हैं। सबसे पहले Bandhan Bank के बोर्ड ने यहाँ पे डिविडेंड रिकमेंड किया, कितने, एक रुपये का डिविडेंड है, ठीक है, कोई बात नहीं, डिविडेंड एक का हो या सौ का हो हम तो वो प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, वो तो बैंक मैनेजमेंट उनका मर्जी, ठीक है। अभी हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं Bandhan Bank के नंबर्स की ओर, राइट। फिगर्स इन लैक्स करोड़ आप सभी लोगों को यहाँ पे अच्छी तरीके से पता है, यहाँ पे क्या है लैक्स में ही रहेंगे, फिगर्स बहुत बड़े हैं। सो सबसे पहले अगर हम लोग देखेंगे ये है क्वार्टर फोर के नंबर्स, क्वार्टर थ्री के नंबर एंड ये भी क्वार्टर फोर के ईयर ऑन ईयर बेसिस। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इंटरेस्ट अर्न, जो मेन इनकम है Bandhan Bank की, अगर हम लोग बात करें ए बी सी डी आप लोग देख सकते हैं, एंड उसमें अदर इनकम को भी अगर हम जोड़ ले ठीक ठाक ही है। सो three lakh seventy eight thousand, right, उसके पहले थ्री लैख एट्टी सिक्स थाउजेंड था and three lakh thirty four. So year on year basis thirty four का सेवेंटी एट थाउजेंड तक जंप हुआ है। इनकम की बात करें तो, तो अच्छी बात है। अदर इनकम हम कह सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड से सेवेंटी एट हुआ है यहाँ पे, मतलब अच्छा खासा जंप अदर इनकम की वजह से, बट चलो ठीक है। और टोटल इनकम में हम लोगों को यहाँ पे जंप देखने को मिल रही है। बट कहानी यहाँ पे ख़त्म नहीं होती, क्योंकि बैंक्स की अगर मैं बात करूँ, आप लोगों को पता है वो मोरेटोरियम पीरियड, सुप्रीम कोर्ट का केस एंड ऑल दैट, तो वहाँ पे बहुत सारे बैंक्स ने बाद में प्रोविजंस में झटका दिया है। सो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं एक्सपेंसेस। ऑब्वियसली इस एक्सपेंसेस का भी कोई ज़्यादा महत्व नहीं रहेगा, क्योंकि एक्सपेंसेस यहाँ पे कैसे रहेगा, बिफोर प्रोविजनिंग। आप देख सकते हैं total expenditure excluding provisions and contingency.
जो एक्चुअल पिक्चर है वो प्रोविजन के साथ ही शुरू होने वाला है, बट स्टिल कवर कर लेते हैं दो लाख पाँच हज़ार, one lakh ninety four, one lakh eighty two. So ये एक्सपेंसेस है। सो इनकम माइनस एक्सपेंडिचर हम लोग को ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिलेगा बट बिफोर प्रोविजनिंग। सो वो है one seventy two, one ninety one, one fifty two. So हम लोग कह सकते हैं कि 152 का 172 हो चुका है, बट ये आधी अधूरी पिक्चर है, आप लोगों को पता है। असली पिक्चर बैंक का अभी शुरू होने वाला है एंड वो है दोस्तों provision and contingency, right. Obviously other than taxes, taxes का एडजस्टमेंट नीचे किया जाता है। सो दोस्तों यहाँ पे ज़बरदस्त हम लोगों को झटका लगते हुए देखने को मिल रहा है। आप खुद देख सकते हैं प्रोविजनिंग मतलब पहले 82,000 था, उसके पहले वन लाख सिक्स थाउजेंड था, इस वक्त लगभग 1,60,000 तक प्रोविजनिंग जा चुका है। मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस बात करें 82 का 160 मीन्स सिंपल मैथ है, मल्टीप्लाई बाय 2 करोगे तो हम कह सकते हैं डबल प्रोविजनिंग यहाँ पे डबल हो चुकी है एंड ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। अभी प्रोविजनिंग मतलब क्या, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं आपको समझा दूँ, समझ लेना कि ये लॉस ही है, समझ लेना इसको लॉस ही बोलते हैं। मतलब पकड़ के चलते कि भाई यहाँ से अभी पैसा आएगा ही नहीं, इसको दिखाना पड़ेगा एज अ लॉस ही करके, राइट। यहाँ पे ना कानून में कुछ चीज़ें लिखी गई है, कंपनी एक्ट्स में कुछ चीज़ें लिखी गई है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट्स में कुछ चीज़ें लिखी गई है, उसके हिसाब से ये प्रोविजनिंग करनी पड़ती है, आप डिनाई नहीं कर सकते, राइट। सो आप लोग पकड़ के चलो ये one lakh sixty thousand rupees in lakhs almost आएगा ही नहीं, राइट। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल आपको इससे पहले भी दे चुका हूँ, मैंने किसी एक फ्रेंड को ना दस हज़ार दिए थे, ठीक है। मैंने उसको बोला कि मुझे 3 साल के बाद दे देना, वो बोला कि मेरा बिजनेस के ऊपर सब कुछ है तो मैं 10,000 दे दूंगा तुम्हें। एंड मुझे 3-4 दिन के बाद पता चला कि उसका जो मेन बिजनेस था वही ख़त्म हो गया, फायर हो गया, कुछ तो हो गया X Y Z reason. And अभी जिन लोगों को से उन्होंने उधारी ली थी वो 10-10 रुपया भी लौटा नहीं पा रहे। अभी मुझे पता चला कि ये 10,000 वो कहाँ से लौटाएगा, जहाँ से वो लोगों को 10 रुपया तक नहीं लौटा पा रहा है। एक्चुअली मैं ये नहीं कह सकता कि उसने मेरा पैसा लौटाया नहीं, वो तो 3 साल के बाद लौटाएगा, बट मुझे पता है अभी कि नहीं आने वाला है पैसा, राइट। तो ये आपके ऊपर रहता है कि आप कैसे उस 10,000 को दिखा सके कि वो पैसा डूब गया करके। चाहे तो आप लोग आखिर के जब टाइम आएगा तभी दिखा दोगे तो पूरा का पूरा बैलेंस शीट पीएनएल खराब हो जाएगा, या फिर आप थोड़ा थोड़ा 10-10 रुपया, पाँच सौ पाँच सौ रुपया, हज़ार हज़ार दिखा सकते हो over the period of time, तो फिर बर्डन आखिर में नहीं आता है, राइट। सो ऐसा ही हम लोग कह सकते हैं कि ये प्रोविजनिंग का बात होता है। अभी कुछ लोग कहेंगे सर अगर 3 साल बाद उसने कहीं तो मैनेज करके आपको पैसा दे दिया, कोई बात नहीं, हम लोग प्रोविजनिंग को रिवर्स भी कर सकते हैं, राइट। बट फिलहाल की स्थिति क्या है वो लिखना पड़ता है। एंड वो अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे आया हुआ मतलब one lakh sixty thousand rupees in lakhs पैसा ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं ना के बराबर है, मतलब गया करके। एंड इसीलिए आप देख सकते हैं जो प्रॉफिट पहले दिख रहा था 172 वो सीधा आ गया सिर्फ 13,500 पे। सो, हम कह सकते हैं कि ये अच्छी बात नहीं होती है। एंड Yes Bank में भी यही हुआ कि उन्होंने कहा कि हम लोगों ने एक्सेस प्रोविजनिंग पकड़ लिया। एक्सेस प्रोविजनिंग मतलब क्या, ये भी आप लोगों ने टर्म सुना होगा। एक्सेस प्रोविजनिंग मतलब उन्होंने उन लोगों को भी पकड़ लिया कि चलो ये भी हमारा पैसा नहीं दे पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बिजनेसेस हम लोगों को लॉस में जाते हुए देखने को मिल रहे हैं एंड आगे भी जाएंगे अगर ऐसे ही कोविड बढ़ता रहा, लॉकडाउन एक्सटेंड होता रहा तो, राइट। तो यहाँ पे कुछ लोगों की कंडीशन, जैसे 10 लोगों को लोन दिया था उसमें से मुझे पता है कि छः लोगों तो देंगे ही नहीं, बट और उन चार बचे हुए चार में से अगर मैं बात करूँ तो दो लोग भी ऐसे हैं कि ये भी नहीं देंगे, थोड़ा और ये ऐसी चीज़ें चली तो। तो एक्सेस प्रोविजनिंग मतलब क्या कि टोटल हम लोगों ने आठ लोगों का ही प्रोविजनिंग कर दिया कि ये देंगे ही नहीं, राइट। सो एक्स्ट्रा प्रोविजनिंग वो कर लेते, मतलब आगे जाके फ्यूचर में नंबर्स के और बर्डन नहीं आता है। सो यही चीज़ें हम लोग को होती हुई देखने को मिली। आप देख सकते हैं प्रॉफिट पूरी तरीके से गायब, सत्तर हज़ार था, यहाँ पे एटी फोर था एंड अभी आप देखना तेरह हो गया, सिर्फ साढ़े तेरह, राइट। तो हम लोग कह सकते हैं बहुत बड़ा झटका यहाँ पे Bandhan Bank को लगते हुए हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो प्रॉफिट है थोड़ा बहुत तो टैक्स तो देना पड़ेगा एंड उसके बाद भी जो बचता है वो दस हज़ार आप देख सकते हो। उसके पहले सिक्सटी थ्री फिफ्टी वन था, मैसिव गिरावट आप देख सकते हैं। Net profit for the period ये फाइनल प्रॉफिट रहता है जो कि आप लोगों को वेबसाइट्स के ऊपर भी झलकते हुए देखने को मिलेगा। दस, दस हज़ार, साढ़े दस हज़ार आप बोल सकते हो अप्रॉक्सीमेटली, राइट। सो यहाँ तक की कहानी हम लोगों ने देख ली, खराब कहानी है। प्रोविजनिंग के कारण हम लोग ज़रूर कह सकते हैं, राइट। देन अगर हम लोग बात करें जो और एक बड़ी कहानी होती है एंड वो होती है एनपीएस। यस दोस्तों, NPA भी आप लोगों को पता है, NPA भी ऐसी चीज़ होती है कि हम लोगों ने पैसा दिया हुआ है एंड कुछ डेज होते हैं, आपको पता है नब्बे दिन अगर पैसा नहीं मिलता है उसके बाद शुरू हो जाता है, तो फिर हम लोग उसको स्टैंडर्ड, सब स्टैंडर्ड ऐसे अलग-अलग फेज होते हैं। सो एनपीएस मतलब भी वैसे ही पैसा दिया है एंड कितना पैसा यहाँ पे अटका है करके हम लोग कह सकते हैं ड्यू डेट्स पे आया ही नहीं। सो यहाँ पे ग्रॉस NPA बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। नेट NPA कैसे हम लोग एडजस्टमेंट कर देते हैं। So gross NPA five lakh seventy five thousand के भी ऊपर है, जो कि इसके पहले एटी फाइव था एंड उसके पहले तो वन लाख था, मतलब पाँच गुना NPA बढ़ चुका है। सो Bandhan Bank की मैं बात करूँ, बहुत ही बहुत ही नाजुक यहाँ पे नज़र आ रही है। तो ये नाजुक मतलब क्या, मैं Stock Market के हिसाब से बात कर रहा हूँ। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि कल से हमारा डिपॉजिट अटक जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। Yes Bank का डिपॉजिट नहीं रुका, राइट। आरबीआई कभी भी बैंक को डूबने नहीं देगी, लिस्टेड बैंक की अगर मैं बात करूँ तो नेश-, मतलब नेशन वाइड जो हम लोगों को देखने को मिलती है। सो ये चीज़ को मत पकड़ के चलना कि हमारा डिपॉजिट वो पाँच सौ टक्का सेफ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, राइट। मैं Stock Market के हिसाब से स्टॉक की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे आप देख सकते हो पाँच गुना यहाँ पे NPA बढ़ा है। सो नेट NPA भी अगर हम लोग बात करें एडजस्टमेंट के बाद वही स्थिति रहेगी। आप परसेंट वाइज भी देख सकते हो, पहले डेढ़ परसेंट था, एक परसेंट, सवा परसेंट, लगभग सात परसेंट, बहुत ज़्यादा मैसिवली एनपीएस ग्रो होते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड मतलब कह सकते हो कि profit quarterly and yearly down, provisioning भयंकर बढ़े हैं एंड एनपीएस की भी बात करें बहुत ही खराब। सो ये तीनों का कॉम्बिनेशन की अगर मैं बात करूँ, कोई पॉजिटिव वाइब सामने नहीं आ रही है कि Bandhan Bank अच्छा परफॉर्मेंस देगा। सो फिलहाल ऐसे बैंक से तो मैं दूर ही रहना ही पसंद करूंगा। आप लोगों को पता है मैं बहुत ही चुनिंदा बैंक्स आपको बताता हूँ, जो बहुत बड़े बैंक्स होते हैं वहाँ पे रहने का वही एडवांटेज होता है, जो मैं बोलता हूँ ना रिपीटेशन, ये अभी आपको समझ में आएगा, जो वर्स्ट सिचुएशन में आप लोगों को एक चैन की नींद देगा। सो Bandhan Bank की अगर मैं बात करूँ, ऑब्वियसली मैं इसमें तो नहीं हूँ, इससे पहले भी मैंने आप लोगों को बताया कि स्ट्रॉन्ग बैंक्स में रहने का सबसे बेस्ट होता है। सो डेटा देखकर मैं इतना कह सकता हूँ कि परफॉर्मेंस Bandhan Bank का अच्छा नहीं है।
सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे Bandhan Bank आप देख सकते हो तीन सौ रुपये का स्टॉक नजर यहाँ पे आ रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं लगातार यहाँ पे गिरावट। मैं अगेन कहना चाहूँगा, इससे पहले भी ऐसे Bandhan Bank के नंबर खराब थे, तभी मैंने वीडियो बना के आपको बताया था कि अच्छे नंबर्स नहीं है। बट उसके बाद क्या होती है, एक तेज़ी ले आ जाती है, राइट। तेज़ी आना मतलब कोई ऐसी बात नहीं कि नंबर्स अच्छे हो गए करके, हमको नंबर्स डिटेल में समझ में आना चाहिए। जैसे मैं कहता हूँ कि नंबर्स के बाद, अच्छे नंबर्स के बाद भी स्टॉक गिर जाते हैं, इसका अर्थ ये नहीं कि वो नंबर्स खराब हो गए। लॉन्ग टर्म में वो रोल ज़्यादा प्ले करते हैं। एंड अभी तक Bandhan Bank के नंबर उतने खास नहीं थे, तो इसलिए आप लोगों ने देखा कि शॉर्ट टर्म में तेज़ी पकड़ी जाती है। शॉर्ट टर्म ये देखो जंप से, बट लॉन्ग टर्म में चार्ट देखो ऐसे धीमे धीमे करके वो नीचे आता है, राइट। सो आप लोगों ने फंसना नहीं है, मैं बस अपने पॉइंट ऑफ व्यू से स्टडी करके आपको ये बात बता रहा हूँ कि Bandhan Bank से फिलहाल तो मैं दूर रहना ही पसंद करूँगा। देखा जाए तो कोई छोटी मोटी बैंक नहीं है, बड़ी बैंक है, बट परफॉर्मेंस फिलहाल देखो कोविड के वजह से, लॉकडाउन के वजह से हम कह सकते हैं इनका लोन बुक भी अगर हम लोग देखते हैं तो उन्हीं की ओर ज़्यादा रहता है, छोटे बिजनेसेस की ओर भी ज़्यादा रहता है, राइट। सो झटका तो यहाँ पे ज़रूर लगेगा। अब twenty one, twenty two percent के, अ, हम लोगों को यहाँ पे डिलीवरीज देखने को मिल रही है, जस्ट एज अ फॉर्मेलिटी मैंने कवर किया है। एंड जो सवाल यहाँ पे पूछा जा रहा है बहुत सारे लोगों का कि या ये नेक्स्ट Yes Bank बनेगा, तो दोस्तों ये कंपैरिजन ना कोई वैलिड है ही नहीं। क्यों पता है? क्योंकि Yes Bank में फ्रॉड हुआ था, Bandhan Bank में फ्रॉड नहीं है, वो तो परफॉर्मेंस चल रहा है अभी कितने सारे। देखिए क-, कल अगर कोई एक्स वाई जेड अगर आप कोई भी बैंक उठाते हो एंड उसका भी प्राइस पंद्रह रुपये का है, उसको भी Yes Bank के साथ आप कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि Yes Bank में फ्रॉड हुआ था। हाँ, अगर कोई फ्रॉड वाले बैंक को आप कंपेयर करोगे फ्रॉड वाले के साथ तो ठीक है, राइट। सो ऐसा डायरेक्टली कंपेयर मत करना। देखा जाए तो Bandhan Bank Yes Bank से बहुत ही ज़्यादा सुपीरियर है, राइट। Yes Bank की अगर मैं बात करूँ, जो पुरानी वाली थी, आप सभी लोगों को पता है पंद्रह पाँच सौ का शेयर पाँच रुपये तक क्यों आया। अभी की Yes Bank हम कह सकते हैं कि डूबते हुए जहाज को बचाने की कोशिश की जा रही है, हो भी सकता है बट बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। सो बस इतना ही कहना चाहूँगा कि ब्लाइंडली इसको फॉलो या ये मत कहना कंपेयर करके कि क्या ये Yes Bank जैसा ही इसकी हालत हो जाएगी। Bandhan Bank Yes Bank की हालत फ्रॉड की वजह से हुई थी, बट Bandhan Bank का परफॉर्मेंस भी अच्छा नहीं है, बस मैं इतना ही आप लोगों को कह सकता हूँ। सो डायरेक्टली ऐसा कंपेयर मत करना कि यह क्या ये Yes Bank बनेगा। जो लोग बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, अच्छा कमेंट था, बट इतना ही मैं कह सकता हूँ दोस्तों कि Bandhan Bank में फिलहाल मैं तो निवेश नहीं करूँगा। As a share holder point of view से मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। जब कंपनी के नंबर सुधर जाएंगे तब मैं यहाँ पे ज़रूर इंटरेस्ट दिखा सकता हूँ। सो देख लेते हैं मंडे के दिन बाजार नंबर्स के और कैसे रिएक्शन यहाँ पे देता है। रिएक्शन कितना भी पॉजिटिव हो, कितना भी तेज़ी आ जाए, उसमें हम लोग को नहीं फंसना है, क्योंकि लॉन्ग टर्म की अगर मैं बात करूँ, ये चार्ट ऐसा याद रखना, लॉन्ग टर्म में ना ऐसा धीमे धीमे करके वो नीचे आता है, आपको पता भी नहीं चलेगा। सो बस इतना ही कहना चाहूँगा कि इतने खास नंबर नहीं है, चाहे वो प्रॉफिट हो, चाहे वो प्रोविजनिंग हो, या फिर NPA की भी बात करें तो। So final decision as usual आप ही का रहना चाहिए। यहाँ पे आप लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, राइट। सो इतना ही कह सकता हूँ कि आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना, एंड प्लीज़ इसको Yes Bank से कंपेयर मत करना, राइट, थोड़ा गलत लगता है। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना, एंड जो Stock Market Classes के ऊपर जो वीडियो आया है उसको भी ज़रूर कवर करना, कुछ ना कुछ अच्छा सीखने को आपको मिल सकता है। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।